दोस्तों बॉलिवूड की मश्यूर एक्ट्रस कंगना रनौत कई सारी बातों को लेकर हमेशा चर्चा में रहती हैं आप भी जानते हैं कि कंगना रनौत काफी आउटस्पोकन है काफी बेबाग की तरीके से अपने विचारों को प्रकट करती रहती है दोस्तों वह सोचल मीडिया हो या कोई और प्लैटफर्म होस्त कंगना रनौत को रोका नहीं जा सकता अब हाली में आप जानते होंगे कि कंगना रनौत का ट्विटर हैंडल भी सस्पेंड कर दिया गया था लेकिन वो temporarily suspend किया था और अब वो खुल चुका है वैसे तो कंगना रेनौत politically और social मुद्दो को लेकर ही चर्चा में रहती है और अपने tweets और अपने social media पे इन ही को लेकर बाते जादा करती है लेकिन हाली मेरों ने बहुती cute incident शेर किया ये incident जो है इनकी मा से related है क्या है पूरी story और क्या है ये पूरा incident जानिए इस वीडियो में लेकिन उससे पहले मैं हूँ अकाश करता हूँ आपका स्वागत हमारे channel पे आप देख रहे हैं next night live तो दोस्तों कंगना रेनौत ने अपने social media handle से अपनी मा की एक तस्वीर को शेर किया जिसमें वो खाना बनाते हुए दिख रही है इस story को शेर करते हो उन्होंने बताया कि उनकी मा को उन्होंने phone किया था उनकी जो mother है उनसे वो बातशीत कर रहे थे जिसमें मम्मी ने बताया कि उनको ठंड लग रही थी क्योंकि ठंड चल रही है और खाना बनाना मुश्किल हो रहा था तो इस चीज को लेकर बहर निकल गई और जो अंगिठी होती है उसको बहर रखवा लिया और उस पे खाना बनाने लगी जहां कि बहर धूप थी तो इस चीज को लेकर कंगना कहती है कि हमारे जो बाता पीता होते हैं या हमारा जो देश है यह जुगाड करने में सबसे आगे है कंगना कहती है कि मेरी मा का जो जुगाड था यह मुझे बहुत पसंद आया और मुझे लगा कि स्टोरी को शेयर सभी के साथ करना चाहिए अपनी माँ को याद करते हैं कि मैंने अपनी माँ से बहुत कुछ सीखा है, मेरी माँ बहुत जादा स्मार्ट है और इस तरह के जो जुगाड होते हैं, ये मेरी माँ को बहुत अच्छे से आते हैं और मेरी मदर जब भी इस तरह की बाते करती है या इस तरह की इंसिडेंट होते हैं तो मुझे बहुत खोशी होती है क्योंकि मैंने बच्छमन में अपनी मदर को ऐसा ही करते हुए देखा है अब हाली में जो उन्होंने ये नुस्कल अपनाया और ये जुगाड लगाया ये बहुत पसंद आया उन्हेंने काया कि इसके चलते चलो उन्हें सूरज की विटामिन डी भी मिलेगा और ठंड भी नहीं लगेगी इससे अच्छा जुगाड क्या हो सकता है दोस्तों आप अप अगर वर्फरंट की बात करें तो कंगना की कई मूवी जाने वाली है जिसमें दाकड एक मूवी उनकी बहुत जल्दी रिलीज होने वाली है ये एक एक्शन मूवी रहेगी और इस चीज को लेकर कंगना के फैंस में काफी ज्यादा एक्साइटमेंट भी है तो दोस्तों य झाल झाल झाल